अद्र की शेप काफी शानदार बिलकुल उताजी भाई है गगन जी क्या नेच वाली बात सब्सक्राइब कितने दूद पर जाएगी बाइसा 15-16 लीटर दूद की बैंस है तो चीसरे बीयांत में बच्चा देन है इसने कितना समय पड़े अभी दिन पड़े हैं इसके 10 दस दिन पड़े हैं तीसरे बीयांत बोले दे दें तो चले जाएगी बाई चलेगी एक बात है बहुत ही शान्दार फिट बॉड़ी एक द सब्सक्राइब निकालने वाला दूद तेरा लीटर है बारां साधे बारां तेरां लीटर की अच्छा जी कितना दूद नॉर्मल सब्सक्राइब निकालने वाला 16-17 लीटर पर चली जाएगी दिखने पर्खने में भी बहुत खूबसूरत है और दूद भी बहुत बढ़ी है क्योंकि लोडिंग का समय लोडिंग की लगी हुई है गगन जी कितने की दूद वाली है बाई दूद भई अभी निकालने वाला 16 बाई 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 बीस दिन अच्छा जी और जो नामी बच्चे का आगे सच्छिरियकाल दोस्तों मैं आपका अपना कुल्वीर सिंग स्वागत करता हूं जी आपके अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों हर दिन की तरह आज फिर से एक नई वीडियो आप लोगो प्रॉपर एड्रेस गाउं राजपुरा माजरा तहसील मंडी डबवाली और डिस्टिक सिरसा हर्याने का एरिया जी पंजाब और राजस्थान का बॉर्डर बिलकुल पास में यहां रह जाता है जी रूटीन में वीडियो भी आती रहती हैं और सेल के लिए अवेलेबल गा नाच साथ बैंसे सेल के लिए अवेलेबल भी हैं डिटेल बातचीत आगे की गगन जी के साथ करते हैं और प्रॉपर डिटेल आज बाड़ी बैंसों की आप लोगों के साथ शिर्चाइब जी तस्रीकाल जी कैसे हो बई बहुत बढ़ी है बढ़ी बढ़ी बगवान का जलो कॉंटेक्ट नंबर जी 946-028-782 तो गगन जी रूटीन में वीडियो तो लापती रहते हैं ना जी दो दिन पहले भी वीडियो बनाई आज फिर से आ गया जी बिलकुल जी आज फिर से नए कस्टमर और नए बिलकुल सही है जी टोटल भाई आज फारम पर अवेलेबल आप देखी रहे हो साही है जी फारम फुल हुआ पड़ा है थोड़ी सी जगह की दिक्कत जरूर है लेकिन क्या है के पशुओं की क्वालिटी में कोई कमी नहीं होती लेकिन बिलकुल बिलकुल भाई है आने वाली है क्योंकि यह वीडियो थी ना यह के लिए बैंसों की थी इसलिए हम ज्यादा बैंस ही है जो आप मारे पास चलो वीडियो बैंस की लगा रहे हैं सारी बैंस दखा देंगे अच्छी गाएं तो कल यहां परसों फिर दो दिन बाद रहेगा लोडिंग तो उसमें भी दखा देंगे साही है जी तो बाई जो आज 11 बैंसे बेज रहे हो बैंसे लेकर एक लाख पांच और दूद्ध हजार से एक पांच हां जी पचासी नब्बे एर से लेकर एक लाख पांच एर तक और इन सभी पसूं की आइवरेज करें तो लगबग 95 यह रहेगी दस बैंस है एक कटड़ है अच्छा दूद की के आइवरेज रहेगी बाई यहां से जो निकला हुआ दूद है दस लीटर से लेकर 16-17-17 लीटर तक गई अच्छा दोनों समय का 10 लीटर से 16 लीटर तक शे दिन होगे कस्टमर आए को जो मारे किसान भाई आई है अच्छा छे दिन से इधर है बिल्कुल शे दिन होगे आज इनको रेगुलर में पूरी नमस्कार कैसे हो बाई साब बढ़िया क्या शुबनामा जी चंद्र शेकरपाटिल और कहां के रहने वाले हो बाई जलगाउ से महराष्ट्रा जलगाउं से गगन जी के पास पहली बार आए जा पहले भी आई कभी नाई पहली बार आए कैसे संपरकू है इनके साथ इनके साथ तो हम भी ही दखाते हैं हमें अच्छा लगता है तो आप इनके बारे में क्या बोलोंगे काम कैसा है इनका पहले बहुत बड़िया है बड़िया में बटया है बड़िया जो बोलते जैसा गर जैसा कोई दिक्कत परेशानी नहीं आए चलो बड़ी आबात था जी तो भाई दूसरे नुमर पर बात करोंगा दाम की बारे में जैसा उदर से अपना बज़ेट बनाकर लेकर आए थे वैसे बज़ेट में मिलें इसके में मिलें दूदनाबकर पूरी तसली है कैने का मतलब जैसा इदर दूद निकाल रही है वहां जाकर भी निकाल देंगी और एक खास बात आप से जाना चाहूंगा पांच दिन से आप इदर हो आपकी बैंसे भी कुछ तब से इदर आगी होंगी है ना जी तो बैंसों की देख रहे हैं फारम पर कैसी क अगर महराश्ट्र से हैं तो फिर मराथी में थोड़ा एक्स्पीरेंस बताईए गगन जी के बारे में गगन जी बहुत अच्छे मराथी में बोलू किया हां जी तुम्हाल आईचासल महीशी गया रहा तो गगन बावकड़ या खुप चांगला महीशी तानी एदम चांगल जो नया बाई आना चाहता आजाए फिर बे फिकर होके बड़ी आपाता है क्योंकि इनका जो काम है वो इंजीनिर है अच्छा जी आपने काम वर्क में जो इंजीनिर है जी तो इसलिए यह दंदा बोले हम रटैर होंगे तब ही यह दंदा करेंगे क्यों ना अभी से इनकार दिन से रुके हुए है इदर उदर रजस्तान गे पंजाब गे हर्याना वी देखा बॉर्डर का अरिया और लगवग पांच दिन से इन्होंने जो देखा है आज खाने-खिलाने का दो बैस कम खा दी थी तो इन्होंने मेरे साथ में लगके जो हम थोड़ा सा बनाके देते हैं कि बैस यहां पर खाए और आगे जाके भी खाये और साथ में वी जो समान हमने दिया इनको इन्होंने साथ लगके कि भाई यह कैसे देना कब देना है बैस उदर जाके कम खाती है ना इसके लिए प्रॉब्लम आ जाती है वह जो सिस्टम था आमने इनको थोड़ा होता जो दवाई थी वह यहीं से इनको त्यार करके दिया कि आगे जाके दिक्कत नाये जो साथ में काका जी भेजेंगे केर टेकर गाड़ी के लिए उनको भी बोला आज इदर दे दिया है कल दो दिन बाद उदर रुकने के बाद माल उनको जो खिलाने खिलाने का सैटिंग बाद करवाएकर फिर वापसाने तो भाईया आपसे एकी बात बोलूँगा वैसे आपकी बात चीत मेरे को बहुत अच्छी लगी हिंदी जानते हो जादा बहुत बढ़िया बात है हमारी राष्ट्वी यह बाशा है लेकिन मात्र बाशा को मत बूली है सही है जी तो उसकी काफी होगी जी इससे आगे बैंसें आप लोगों को एक एक करके चला कर दिखाएंगे और पहली बैंस आप लोगों के सामने है जी ताजी बिलकुल बयाई हुई बच्चा कटडी है साथ में कद काठ रंग रूप में दिखने परकने में अच्छी बैंस अडर की शेप काफी शांदार बिलकुल उताजी बैए गगन जी क्या डिटेल है सुबह चार वजे बच्चा दिया है साड़े चार पांच वजे आज सुबह चली थी थोड़ा सा बीच में थोड़ा यह लड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा रही सब गेर देगी और बच्चा है कितने दूद पर जाएगी 15-16 लीटर दूद की बैसा है और तीसरे ब्यांत में यहनियन में ठीक है सही तीसरा ब्यांत है और 15-16 लीटर दूद भाई अच्छी मैस है अगर आप इसका कोई एक दो लीटर ज्यादा भी बोल दो ना तो भी मानने वाली बात है क्योंकि अच्छा दिखा रही है बिल्कुल जी बिल्कुल तीसरे ब्यांत में आगे से लेके पिछे तक फुल हाइट क्वालिटी बहुत बढ़िया है रेयर में पतली चंबडी की और दूद वाली बैसा भाई क्या दाम का गंजी कर रहा है इसका 85 पचासी अरपे यह सेल के लिए है 85 पचासी हजार दोस्तो दाम इस बैस का रखा गया जी क्वालिटी आप लोगों के सामने तीसरे बैयात में ताजी ब्याई साथ में बच्चा कटड़ी और दूध बाई ने बताया 15-16 लेटर निकालने वाला ले आई यह बाई बाई बाद धिये जी इससे आगे दूसरी बैस दोस्तों चला कर सब्सक्राइंगे कॉंटेक्ट नंबर गगंजी का सकरीन की उपर आ रहा जी जो भी बाई बात चीत करना चाहिए इससे आगे दूसरी बैस चला कर लेका इससे आगे दोस्तों दूसरे नंबर पर एक और यह बहुत शांदार उंचे कट-काथवारी बैस आप लोगों के सामने है जी पहले क्वालिटी देख लीजिए रंग रूप हाइट वेट देख लीजिए अब अडर की शेप भी देख लीजिए और यह बैस अभी ब्याने वाली है बहुत बारी बरकां वजन है गगंजी क्या डिटेल है भाई सब तीसरे ब्यांत में बच्चा देना इसने कितना समय पढ़ाई जी दिन पढ़ें इसके 10 दस दिन पढ़ें तीसरे ब्यांत में लेकिन रेर में दूसरे ब्यांत बोलके देदें तो चले जाएगी चलेगी बाई चलेगी एक बात है बहुत ही शानदार फिट बॉड़ी एक दम है ना जी आप मोरनी जैसी है कही देते है मुर एक लाख बीस अजार दाम रखा गया गगन भाई एक बात पूछूंगा अगर इसकी आंखें ब्लैक होती तो दाम कितना बढ़ जाता भाई फिर तो कोई कहने की बात ही नहीं थी लेकिन जो भी प्रमात्माने इसकी सुंदरता में फिर भी बहुत बढ़ी है इसकी सफेद में बोलते हैं ऐसी है कि जैसे जाती हो बिल्यकुल जाती है यह जाती है जुस्तिया और मालकों में नाम इसका रख रख रखा बिली बलाने से चलती है और खाती हूए और बैठ भी जाती हो बढ़ी है वह बढ़ दिए इसे आगे तीसरे-बमबर दोस्वें और यह नयाब ह प्रेक्चर बोड़ी की क्वालिटी पिट पुड़ा आंचलों का साइज गैप और फेस क्वालिटी सिंग शेंगार देखिए कितनी परफेक्ट शेप है और गगन जी क्या देदा जी अच्छा जी और मुझ से चार दांत है बच्चा दिये को दस दिन हो गया अच्छा जी मेल काफ है जी मेल काफ हां जी निकालने वाला दूद 9,9 लिटर है गगन जी एक दम फिट बोड़ी है इसकी वी है ना जी कद काठ दिखने पर्खने में बहुत खूब सुरत कितने दूद पर जाएगी वह सब 12,12 लिटर दूद देदेगी वह भी बहुत है लेकिन आगे के लि 85,000 फोल एंड फाइनल जा मान सम्मान कर देंगे बाई ओके जी ले आए ये बाई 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 इसे आगे चौथे नमबर पर दोस्तों आगी एक गाय आप लोगों के सामने जर्सी क्रोस ब्रीड में बोलूँगा साही वाल और जर्सी की क्रोसिंग ह बहुत अच्छा देखने पर खने में बहुत खूबसूरत है गगन जी क्या डिटेल आजी बताते हैं वाला दूद तेरह लीटर है बारां साड़े बारां तेरह लीटर की अच्छा जी कितना और नॉर्मल 16-17 लीटर पर चली जाएगी दिखने पर खने में भी बहुत लेकिन आपने जो पहले बोल दिया आप भी सारा दिन वीडियो के इदर उदर जाते रहते हो आपको भी जान करिए मैं अपने मूँ से कुछ बोलूँगा फिर आप बात को काटोगे वह गल्त बात है जो बात सी वह आपने पहले बता दी बाई साब गगन जी सेल के लिए है 55,000 दाम और 16 17 लीटर दूद दिखने पर रखने में बहुत प्यारी गाय ताजी ब्याई हुई है ले आई बाई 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 बांदिये जी इससे आगे चौथे पांचवे नमबर पर एक और गाय ले ले इससे आगे दोस्तों दूसरे नमबर पर ये एक और गाय आप लोग से कम 10 दिन पढ़े हैं तीसरे ब्यांद ब्याने के लिए बाई ब्रीड ये भी साही वाल में पढ़ती है ना जी साही वाल और थोड़ा राठी का आप बोल सो जो पिठ्थ है ना इसका हां जी वह राठी जैसा है पिछे से दूबली साही है लेकिन आई अभी है थोड़ी सी हाथ की सफाई करने वाली है हाजी वो इसको लोगों बगारा लग जाएंगे पैरवेर साफ हो जाएंगे नी हाँ पाउं तो इसके साफ करने वाले है ज्यादा केयर कभी नहीं होती है बिल्कुल बई ग्रामीन इलाके से हैं कितना दूद देदेगी दूद देदेगी 14-15 ल सकते हूं कि आज अपने गर पर सबसे सस्ती यही है बिल्कुल बई 37,000 दोस्तों दाम रखा गया मान समन मौके पर कुछ ना कुछ हो जाएगा बैने वाली है दिखने पर रखने में कैसी वो आप लोगों के सामने है अट की क्वालिटी भी बड़ी अलग रही है क्योंके आप लोग अपनी 24 बता सकते हो और भी जैसे गाई कोई भाई खरीदना चाता है तो वैसी गाई आप लोगों को मिल जाएंगी ले जाएए बाईबान दिये इससे आगे और लेया इससे आगे दोस्तों अब बैसें आप लोगों को चला कर दिखाएंगे जो सेल होकर यहां स महराष्ट्र के लिए जा रही है पहले जो टिया आप लोगों के सामने हैं पहले कद काथ पिठ पुड़ा देख लीजिए दिखने पर खने में खूबसूरत अडर की शे पांचलों का साइज जा सींगों की बात करें काफी बढ़िया क्वालिटी है गगन जी क्या डेटेल है बच्छा दिया इसने दूसरे बयानत में बच्चा दिया तीन दीन होगए बच्चा क्या जी है जी मेल काफ कट्ड़ा जी और जी कितने के दूद बढ़ी रहे गी बई सब दूद अब है निकल रहा है नो सड़े नो दस लीटर है और ये महरास्ट्रा जल गाम के लिए जा सब्सक्राइब करने का स्टाइल देखिए जैसे गर्दन ऊपर करके चलती है तो भाई क्या दामें दीगी है यह 95 की दी यह 95 हजार की ओके जी बांद यह सेलेक्टड दोस्तों बैंसे आप लोगों को चला कर दिखाएंगे जितनी की सेल के लिए थी उनमें से भी मैसे चला कर दिखाएंगे इससे आगे दूसरी बैंस लेकर आई इससे आगे दोस्तों दूसरे नमबर पर यह एक और ताजीब यह बैंस आप लोगों के सामने आगी जी बिल्कुल पतली चमडी वाली है आप लोग करीब से जैसे देख रहे हो बच्चा है कटड़ा इसके साथ कड़ का आप लोगों के सामने गगन जी क्या डिटे लगए वाई इसका तो दूसरा भी बोल दो तो चलती है ना जी तीसरे ब्यांत में बच्चा दिया और अभी दुपहर को अभी एक बज़े इसका दूद निकला क्योंकि लोडिंग का समय लोडिंग की लगी लगी हुई है ओके बैंद जी कितने गoga दूद वाली है दूद बाई अभी निकालने ऒाला सोला साड़ा साड़ा फ्र्ов बीकालने वरा वाला बोगई को बीघैल पीिस नोतीस न के लिए बाइब डिको फिक बैशित वी नामी बच्चे का आगे उच्छा चारए शॉन जी कितना बढ़ेगी औ और आम से 18 लीटर तक लेकिन 16 लीटर दूद भी बहुत है जो इनकी तीन टैम की मिल्किंग हो चुकी अभी साहिए क्या दाम में दीगी है बाई एक लाख दो यार में दीगी है एक दूद के हिसाब से अगर बात करूं सिंग शिंगार की थोड़ी जादा अच्छी होती तो 25- बहुत है इतने भी अगला संतुष्ट हो गया दूद निकालके भी और हाइट लेंथ लेके पिछे तक बहुत लंबी बैंस है ले आई बढ़ बाई बांद यह इसे आगे दोस्तों यह तीसरी बैंस जो यहां से सेलोकर महराश्टर के लिए जा रही है जी वह आगी आप लो रहे थे के गाड़ी लोडिंग की बिल्कुल तयारी है चलाते रही है बाई गगन जी क्या डेटेल है जी सब दूसरे ब्यानत में बच्चा जी है दूसरे ब्यानत में बाई उपर से तो बहुत जबरदस्त है निचे से भी आप उपर से देखके अंदाजा लगा रहे है और दूद छोड़के रोक के अगले की स्टसी कर दें अब लंबा सफर करेगी आगे इनको रुकते रुकते कल सुबह साथ बच जाएंगे क्या कितने दूद वाली है गरगन जी बैसाब यह 15-16 लिटर वाली 15-16 और दाम कितने में दिये दाम 95 पिचान में हमतार ओके जी ले जी चलाते रही है अंकल भाई क्या डेटे लेगा बैसाब दूसरे ब्यांत में बच्चा देगी अभी अच्छा जी और बच्चा देने के अभी 10 दिन पढ़ें दूसरे ब्याद बैने में मीडियम हाइट में बहुत साफ सुथरी है फिट बॉड़ी वाली बिल्कुल भई पहल वानों जैसी वाई आंचलों का साइज गैप बहुत अच्छा है दूद कितना देगी जी वाई 15 लीटर 15 लीटर दोना बिल्कुल और दाम कितने में दिये बाई यह दो कम नभी एटी एट थाउजन अठासी हजार की देगी दोस्तों बैस बैने वाली है अडर एकदम फिटिंग वाला आंचलों का साइज गैप बिलकुल एक समान अठासी हजार में दी गई और 15 लीटर दूद गगन जी बता रहे हैं ले आईए बाई बाई बांद यह जी इसे आगे गगन जी आप आईए कैमरे के सामने चंद बातें करते हैं आपके साथ तो फिर गगन जी यह होगी आज वाली गाय और बैंसों की डिटेल सेल के लिए अवेलेबल एंइमल भी दिखा दिये जो सेल होकर जा रहे हैं वो भी दिखा अपने पंजाब में जैसे दान की कटाई पूरे जोरों शोरों पर चल रही है पंजाब हर्याना की अरिये की बात तो फिर आज के द अब ही थोड़ा से हम बैक है एक मंत का लेकिन फिर भी जो है अपना तो वही बढ़िया चल रहा है बगवान की किरपा से क्योंकि नए लोग है निया दंदा करते हैं उनके लिए मुश्किल होती है अपने तो जैसे दादा पड़ दादा के समय से काम चल रहा है ऑन लाइन और यहां वे और वीडियो के चल रहा है काम बहुत अक्रां गगन जी उसमें ना क्या रहता है कि आपके बाप बाप-दादा से आप काम करे है अगर अच्छे तरीके से साफ सुत्रा काम कर रहे हो तो आगे आप भी चल रहे हो है ना जी उसमें कोई दोर आए नहीं है अगर पहले से कोई ऐसी हेरा फेरी उतार चड़ा आवाली बात होती तो फिर आज ऐसे कस्टमरों की लाइने नहीं लगती आज ऐसे नौरा पश्वों जैसा भी आप बहुत बढ़िया चल रहा है और इसे ये बताने की जुरूत नहीं है कि आप कैसा काम कर रहे हो और ना उसमें से आपकी बात बीच में एक बात मेरे दिमाग में आगी जैसे जब पहली वीडियो बनाने के लिए आपके गर पर आया था तो आपने एक बात बो जबान वो बात कभी भी यहां पर देखने को नहीं मिलेगी अगर पुराने समय से काम बले ही है लेकिन आज भी जमीन के साथ जुड़े हुए है और आगे भी आपसे यही काम ना करता हूँ बिल्कुल जी अन्त में प्रॉपर अड्रेस और फॉन नमर रेपीट करते हैं प् प्रेमी डेरी फार्म के नाम से यूट्यूब पे चैनल बना है भाई साथ यह र्क्वेस्ट है देखने वाले भाई को किसान भाईयों को सभी को कि अपना सब्सक्राइब कर लें भाई साहिए दन्यवाजी अच्छा लगा राम राम जी राम राम जी